ये है जूल वास्प ये आपको देखने में खुबसूरत लग सकती है पर इसके अंडे देने के तरीके को देखकर शायद आप अपना मन बदल दें इस प्रजाती की फीमेल जूल वास्प अंडे देने के समय एक कॉक्रोज को पकड़ लेती है फिर ये कॉक्रोज के सीने को डं आपत है या नहीं क्योंकि अगर कम जहर हुआ तो कॉक्रोज सही समय आने से पहले ही मर जायेगा इसके बाद ये पूरी तरह से डिफेंसलेस लेकिन अभी भी जीवित कॉक्रोज को पहले से तैयार बिल में घसीट कर ले जाती है फिर ये उसके सीने के नीचे अपने अंडे देती है फिर करीब एक महीने के बाद लारवा अंडे से निकल आता है फिर धीरे धीरे ये कौक रोज को अंदर से खाने लगता है कुछ समय के बाद जब ये बड़े हो जाते हैं तो कौक रोज के खोल को तोड़ कर बाहर निकलते हैं और ये साइकल फिर से शुरू हो जाती है